हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू की सूखी सब्ज़ी। मैंने इस सब्ज़ी में थोड़े से ट्विस्ट डाले हैं, शाम के लिए बिल्कुल परफेक्ट नाश्ता है। तो कैसे बनाती हूँ, चलिए बनाना शुरू करते हैं। आलू की सूखी सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार आलू को अच्छे से धोकर छील लिया है और उसको छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आलू का छिलका उतारना ज़रूरी है। अब हम पैन गरम करेंगे। आप देखिएगा मैं इसमें क्या क्या फ़ौरन डालती हूँ। तो पैन में तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। कोई भी Cooking oil आप ले सकते हैं। तो इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे, एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे और अगर आपके पास करी पत्ता है तो ज़रूर डालें, थोड़ा सा करी पत्ता डालेंगे। जीरा को हमें ठीक से पका लेना है। आँच को यहाँ पे लो मीडियम पे रखें। यहीं पे थोड़ा सा हींग डाल दें। हींग डालने से इस सब्ज़ी का स्वाद दोगुना हो जाता है। अब हमें इन सभी चीज़ों को ठीक से पका लेना है। याद रखें, जीरा को हमें ठीक से भूनना है, तभी जीरा का फ्लेवर आलू में आएगा। तो यहाँ पर जब ये सभी चीज़ें अच्छे से भून जाए ना, इस कटा हुआ आलू डाल दें। आलू में अभी और कोई मसाला नहीं डालना है। आलू को हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनना है। आप चाहें तो इसको ढक सकते हैं, नहीं तो आप बिना ढके हुए इसको अच्छे से भुनें। तो यहाँ पर मैं इसको ढक दूँगी दो मिनट के लिए। आँच को यहाँ पर आप मीडियम पे कर दें। आँच लो मीडियम पे रखें और सब्ज़ी को दो से तीन मिनट बाद में चेक कर रही हूँ। तो यहाँ पे तीन मिनट बाद मैं इसको एक बार फिर से चला लूँगी। यहाँ पे आलू हमारा हल्का सा भुन गया है। इस तरह से सब्ज़ी बनाने से सब्ज़ी फ्राई हो जाता है, उसके बाद हम मसाला डालेंगे। तो मसाले का स्वाद अलग सा आता है। तो यहाँ पर मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दें और यहीं पर ज़रा सा हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर डाल दें। मिर्ची अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा डाल दें। मैं यहाँ पे एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ। बस इसको मिला देंगे। इसमें और हम कोई मसाला ऐड नहीं करेंगे। इस आलू में ज़्यादा मसाला अच्छा नहीं लगता है। आलू में जब आप ज़्यादा मसाला डाल देंगे तो वो सब्ज़ी बन जाएगा, सब्ज़ी का स्वाद आने लगेगा। यहाँ पर हम सब्ज़ी नहीं बना रहे हैं, हम स्नैक्स बना रहे हैं जिसको आप शाम में नाश्ते में ले सकते हैं। अभी मैं इसको ढक के चार से पाँच मिनट पका लूँगी या तब तक पकाएँ जब तक हमारा आलू सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो यहाँ पे हमारा आलू अच्छे से पक चुका है, लेकिन अभी सब्ज़ी बनी नहीं है। अभी इसमें एक ट्विस्ट है, अभी हम एक मसाला और डालेंगे जो हमारी सब्ज़ी को दो गुना स्वादिष्ट कर देगा। तो ये देखिए आलू हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। देखिए अब यहाँ पर मैं क्या करूँगी, सीक्रेट मसाला डालेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे। अगर आप आलू को इस तरह से छील कर फ्राई करते हैं और उसमें ऐसे चाट मसाला मिलाकर खाते हैं तो ये शाम का आपका जो जितना स्नैक्स है ना सभी को आप भूल जाएंगे। आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बस इसको अच्छे से मिला देंगे और दो मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। गैस को यहाँ पे बंद कर दें। सब्ज़ी हमारी बन के बिल्कुल तैयार है।
बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अगर आप शाम में चूरा खाना पसंद करते हैं, जिसको वो पोहा भी बोलते हैं, चूरा फ्राई करके खाते हैं, तो उसके साथ इसको एक बार ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छा इसका उसके साथ कॉम्बिनेशन है। एक बार बनाकर खाइएगा तो आप इसको भूल नहीं पाएंगे। बहुत जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है।
शाम का नाश्ता तो आप बहुत अलग अलग चीज़ ट्राई किए होंगे, लेकिन एक बार इस नाश्ते को ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।